यूपीटीईटी 2021 का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद अब उत्तर प्रदेश में अगर छात्रों को इंतज़ार है तो वो सबसे बड़ी भर्ती जो कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती है, जो कि 51000 के आसपास पदों पर होनी है, उसका इंतज़ार अब छात्रों को बना हुआ है। और ये सबसे बड़ा सवाल है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब आएगी, क्योंकि यूपीटीईटी 2021 का जो परिणाम है वो 28 दिसंबर 2021 को जारी होगा। इसी तिथि के कारण असमंजस्य बना हुआ है, क्योंकि बिना परिणाम के छात्र आवेदन नहीं कर पाएंगे। अगर आवेदन नहीं कर पाएंगे तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती में वो शामिल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि जो नए छात्र जो टीईटी नहीं पास हैं, सीटेट नहीं पास हैं, वो भी इस बार सीटेट और टेट देकर चाहेंगे कि हम नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो आ रही है उसमें शामिल हों। और सरकार का भी सबसे बड़ा मुद्दा ये भी है कि चुनाव से पहले एक बड़ी घोषणा नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर करी जाए। तो पूरी उम्मीद है कि अक्टूबर महीने में आपको इससे संबंधित जो घोषणा है, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की घोषणा है, वो देखने को मिल जाएगी। लेकिन बहुत ही कम प्रतिशत में उम्मीद है कि परीक्षा दिसंबर से पहले हो जाए। ज़्यादा उम्मीद 2022 में परीक्षा होने की बताई जा रही है। बाकी समय आने पर, आधिकारिक घोषणा होने पर भी स्थितियां स्पष्ट होंगी।